Hello Students, VKCI Computer Education में आपका स्वागत है Students and Friends, मैं आपको वताना चाहता हूँ कि इस चैनल पर आपको All Computer Fundamentals CCC, MS Word, MS Excel, PowerPoint, Internet, CorelDraw, Photoshop, Teleprime आध इन सभी टॉपिक पर 1Y1 VKCI Computer Education पर आप सभी को Classes मिलती रहेंगे तो Friends इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों को Share करें तो चलिए Students, आज का वीडियो स्टार करते हैं Students, आज इस वीडियो में Teleprime में Purchase Invoice with GST कैसे Create करते हैं मतलब अगर आप Purchase Invoice बना रहे हैं तो उसमें GST कैसे Implement करेंगे वो इस वीडियो में Step by Step पूरा समझाया जाएगा तो Students and Friends इस वीडियो को पूरा देखें तो Students, चलिए इस वीडियो को Start करते हैं तो Students, Teleprime Software ओपन करते हैं यह देखें, Gateway of Tally यह आपका पेज है यहां से हम सबसे पहले सबसे पहले हमें कुछ लेजर क्रेट करने पड़ेंगे लेकिन Students and Friends लेजर क्रेट करने से पहले आपको जब Company क्रेट की है आपने Company मतलब जो भी आपकी Company है जैसे यहां पर VKCI Computer Education यहां पर यह Company क्रेट की गई है तो सबसे पहले F11 प्रेश करेंगे और जैसे F11 प्रेश करेंगे तो यहां पर यहां पर इंटर प्रेश करते हुए सबसे पहले Enable Goods and Servile Tags GST को यहां पर Yes करेंगे अगर पहले से यह से यह तो कुल बात नहीं है अगर Yes नहीं है, तो यहाँ पर Yes करों, Then Interpress करेंगे, और यहाँ पर Stat, मैं उत्रप्रदिस करेने वाला हू Bush admit यहाँ आपर मैं एक डाल ले जा है, यहाँ पर Regular लेंगे, यहाँ पर Noir रखेंगे, यहाँ पर यही रहेगा, यहां पर GST नमबर डाल लेंगे, यहां पर मन्खी रहेगा, और then then accept कराते हुए, यहां control यह press कर देंगे, तो यह accept हो जाएगा, इसके बाद, इसे no ही रखेंगे TDS को, कि अभी हम GST समझा रहे हैं, तो यहां पर TDS को no रखेंगे, तो then यहां पर interface करेंगे, Students, तो सबसे पहले, जब भी हम कोई भी sales invoice या purchase invoice, Students, यहां पर मैं आपको बता दूँ, अगर आप purchase invoice बना रहे हैं, तो तो आप bill देख करके उसे बनाएंगे, और अगर आप sales invoice बना रहे हैं, तो practically जो भी sales invoice है, जो sales हो रहे हैं, आप जो batch रहे हैं, जो items आप दे रहे हैं किसी को या service आप provide करा रहे हैं, तो उनका लेजर बनेगा, जिससे आप sales invoice with GST आप implement कराके invoice को आप बना सकते हैं, तो students, तो अब चलिए, यहां पर कुछ लेजर हमने पहले से बना दिया हैं, तो यहां पर alter करके देखते हैं, सबसे पहले चलिए लेजर पर चलते हैं, यहां पर लोकल यहां पर इसे लिए है क्योंकि हम आज क्योंकि JST हमें काटना आएं, तो यहां पर हम state by state, मतलब अपने ही state से purchase किया है, तो हमें यहां पर इसलिए जिस party से mark creator party से हैं दी creator में तो यहां पर then enter दबाते हुए, address यहां पर डाल रहेंगे, और यहां पर जो भी JST में डाल प्रेस करेंगे, इंटर प्रेस करके सेव करा देंगे, दूसरा लेजर हमने IGST के लिए DLF Private Limited के नाम से बनाया है, यह दिखिएगा यहां पर, DLF Private Limited के नाम से बनाया है, जैसे माल लिजे कि हम विल्दी से computer को सामन पर्चेस किया है, क्योंकि IGST सम्दानी के लिए other state का होना जरूर ही है, तो हमने यहां पर इसकी DLF Private Limited लिए है, तो यह सेंटी प्रेस में जाएगा, तो इससे हम माल पर्चेस करेंगे, और यहां पर यहां पर GST नमबर और यहां पर इंटर प्रेस करके एक्सेट करा देंगे, इसके बाद एक हमने customer का लेजर बनाया है, XYZ, यह इसे सारी चीज़ें फिल करते होए, GST नमबर है तो डाल लेजेगा, और यहां पर हम इंटर प्रेस करेंगे, और इसे एक्सेट करा देंगे, इसके बाद, इसके बाद स्टूडेंट दो लेजर और प्रेट आपको करना पड़ेगा, एक आपको good sales, good purchase, तो देखें यहां प गोर्स का इंवोर्स बनाना है, तो यहां पर डालते होए, एक्सेक्ट करेंगे, इसी प्रकार से, good sales का लेजर प्रेट करेंगे, और जो की आपका sales एकाउंट बढ़ाएगा, यहां पर गोर्स का हम बनाएगे, इनवोर्स तो यहां पर गोर्स ले ले लेंगे, यहां पर इंटरप्रेस करेंगे, तो यह तो फुस्ते आपके लेजर जो आपको बना नहीं था, तो यहां पर आपके 5 लेजर में आपको समझा चुका हूं, एक ABCD private limited local, एक XYZ private limited local, एक DLF जिसमन में IGST समझाना हैं, और उसके बाद एक goods purchase और goods sales का लेजर, इस्टूडेंट्स यह पूरा manually मैंने इससे पहले वाले वीडियो में, मतलब यह वीडियो नंबर 20 and 90 वीडियो आप पूरा देखें, आपको पूरा समझा दिया गया है, तो प्लीज आपको और अच्छा ही समझाना आजाएगा, वो वीडियो आप clear देखें, तो चलिए students आगे चलते हैं, इसके बाद यहाँ पर student कोई भी यहाँ पर देखेगा, GST का लेजर नहीं बनाएगा, तो चलिए GST का लेजर मैं आपके सामने बना देता हूं, GST का लेजर कैसे बनाते हैं, create पर जाएगे, interface करेंगे, laser पर जाएगे, और देखे, laser patient के window open है, यहाँ पर सबसे पहले CGST, CGST का laser बनाएगे, CGST का laser बनाएगे, यहाँ आपका duty and taxes में जाएगा, तो यहाँ पर duty and taxes ले लेगे, और देखे, GST, यहाँ पर GST सलेक्ट करेंगे, और CGST है, तो central ही सलेक्ट करेंगे, और then यहा यहाँ पर कोई problem नहीं, हाँ पर आप रख लिजेगा, नॉर्मा रख लिजेगा, और then interface करेंगे, यहाँ पर accept करा लेंगे, इसके बाद student SGST, यहाँ पर सलेक्ट करेंगे, और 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 यहाँ पर इंटेग्रेट टेक्स लेंगे, और यहाँ यहाँ पर नॉर्मा ले लेंगे, और यहाँ यहाँ पर नॉर्मा ले लेंगे, और और इसके बाद इसे then accept परा रहेंगे, तो student यह हमारे JST के लेजर बन गए, अब student आगे चलते हैं, तो students यहाँ पर अभी एक work और बचा उसे complete कर लेते हैं, तो चलिए alter करते हैं, अल्टर हम यहाँ पर stock group में जाएंगे और देखिए, पहले फर्मी चलिए, यहाँ पर interface करेंगे, interface करते हो यहाँ पर yes करेंगे, और जैसे yes करेंगे, discussion यहाँ पर goods डाल देंगे, next इसमों लिख देते हैं, goods डाल देंगे, HSN number मैं ऐसी डाल दे रहा हूं, 12345678, और आप bill में जो भी है, वहाँ आपना लिख सकते हैं, इसमें आपका tax label आएगा, और furniture है, तो confirm नहीं है कितने percent है, यह furniture पर चलिए हाँ पर मैं आपका 12 percent ले लेते हैं, example के तरीके से हो, और then accept कराते हैं, इसके बाद general store पर लेते हैं, और फिर एक बाद संगी general store पर जाते हैं, और यहाँ पर yes करेंगे, yes करके यहाँ पर description, goods डाल देंगे, यहाँ पर HSN number डाल देंगे, आप बिल में देख करके डाल दीजेगा, then interface करेंगे, यहाँ पर tax bill आ जाएगा, यहाँ पर 12 percent डाल देंगे तो 60 percent आपका यह पूर जाएगा, इसके बाद hardware and software यहाँ पर हम ले लेंगे, यहाँ पर yes करेंगे, description में गुर्ष डाल देंगे, HSN number कोई भी ऐसी डाल देंगे, आप बिल में देख करके डाल दीजेगा, then interface करेंगे, यहाँ पर taxable करेंगे और यहाँ पर 18 percent, और यहाँ पर 99 हो जाएगा आपका then accept करेंगे, इसके बाद students अब अब चलते हैं वाउचर में, F9 app already है, supplier invoice में invoice number डालेंगे, जो invoice number डिया होगा आपका, यहाँ पर चलिए, हम को भी डाल देते हैं, यहाँ पर वो date mention करेंगे जो आपके बिल में पड़ी होगी, आगे किस party का नाम भी बिल में डेख लेंगे, यहाँ पर example ABCD private limited का लिया गया है, और receive note कब आपको हुआ वो number क्या है, वो यहाँ पर आप डाल देंगे, यहाँ पर receive number डाल देंगे, receive document number डाल देंगे, यहाँ पर date डाल देंगे, dispatch रुक इसके द्वारा डाल देंगे यहाँ पर data, यहाँ पर destination कहां पहुचाना है, तो जगत form यहाँ पर return लोटा, then interface करेंगे, यहाँ पर नाम आ जाएगा, यहाँ पर number आ जाएगा, date यहाँ पर भी आ जाएगा, यहाँ पर आपका y का number आ जाएगा, तो number डालते हैं, वो भी number यहाँ पर डाल दिया, example की तरीवे से यह हम accept करेंगे इसे, आगे हम यहाँ पर good purchase ही select करेंगे, इसके बाद चलिए हम चलते हैं, CPU लेखे हैं, तो CPU मालेज हमना bulk point की लिए है, और CPU हमने मालेज लिख दिजए है, यहाँ पर 4000, then interface करेंगे, यहाँ पर M दबाएगे mouse या monitor आ जाएगा, और यहाँ पर monitor गिया 4000 ले देंगे, then interface करेंगे, या space की दबाएगे तो list of stock item आपका full लेगा, इसका बाद mouse ले ले लिजेगा, यहाँ पर 300, then interface करेंगे, आगे हम यहाँ पर जाएगे, और यहाँ पर आगे जैसी जाएगे, और यहाँ पर हम आपका यह, चलिए, UPS ले लेते हैं, और यहाँ पर 10 UPS, 10 को जब चलिए 3 ले ले लेते हैं, और यहाँ पर हम, 1,800, then interface करेंगे, चलिए, और स्विस की दबाएंगे, और यहाँ पर CPU हो गया, आपका keyboard ले लेते हैं, keyboard चलिए 5 और यहाँ पर keyboard हम, keyboard का 350 ले लेते हैं, और यहाँ पर यहाँ पर GST भी काटेंगे, यहाँ पर नरेशन डालेंगे, वेंग गोर्स पर्चेस फ्रों ABCD प्राइवेट लिम्टेट, then इसे एकसेप्ट करेंगे, या कंटोर पिलस एसे भी इसे एकसेप्ट कर लेंगे, तो students इस तरीके से purchase invoice हम create करते हैं, अब इसका invoice देखते हैं, तो students हम दे बुक पर जाएंगे, दे बुक जाने के बाद नीचे सबसे नीचे देखें, यहाँ पर आपका यह purchase invoice दिया हुआ है, इंटर प्रेस करेंगे और alt-p, alt-plus-p, इसके बार यह देखे, current-counter-plus-p यहाँ पर click करेंगे, अब यहाँ पर देखे, preview हमने देखना है कि invoice हमारा कैसा देखेगा, तो यहाँ पर हम click करेंगे, preview पर zoom करके देखेंगे, तो इसको देखेगा, कि यह आपका, यह देखे, supplier, ABCD private limited, जहां से माल यह देखेगा, purchase किया है, जो हमारी centic credit party है, और यहाँ पर जो आपने डाला थे, यह देखे, invoice number dated, वो सभी हाँ पर fill हो गया है, इसके बाद जो हमने items लिये थे, और cght और जो आप hght cutter था, तो आपका यह देखेगा, students, पूरा आपका यह invoice है, इस तरीके से, यह purchase invoice, इस तरीके से हम create करते हैं, Students, यह वीडियो आपको कैसा लगा, इस वीडियो को like करें, अब अपने दोस्तों को share करें, और इस चैनल को subscribe करें, thank you for watching, मिलते हैं next वीडियो में, जै हिल्ट!